से साथ IIT और हर किसी में मुझे याद है लगभग 28 या 14 के करीब सीट थी तो 28 के करीब सीट थी हर IIT में इंटू 7 कर लो कितना हो गया 7, 8, 56, 7, 2, देख लो करके हैं न तो 24 इंटू 168 के करीब ऐसे कुछ सीट आएंगी यानि ओल ओवर इंडिया मास्टर्स कोर्स में मैथेमेटिक्स में सिर्फ 168 सीट थी 7 आएटी मिलाकर ज्यादा लगा लो 108 होंगी पूरी 7 आएटी लगाकर तो जब प्रोफेसर ने बोला कि आप जॉइंट एड्मिशन टेस्ट तू जो MSC का टेस्ट है वो दो मैंने का यार सर कि उसमें तो क्या हमारी सीटी से आज तक कोई गया वोले नई आज तक तो कोई भी नहीं गया मैंने घाट तो फिर मैं कैसे जाओंगा मुझे तो कुछ पता ही निए किस से पता करूँ क्याँ होगा क्या नहीं तो उन्होंने बस बताय कि इस डेट को exam होता है इसके पहले फ पढ़ाना थोड़ा कम कर दिया, स्टुडेंट्स को ओल दिया कि अब तुम्हारे एक्जाम है, अब मैं जादा नहीं पढ़ाऊंगा तुम्हें, तो अभी तो सिर्फ हम, अभी तो सिर्फ हम क्या करेंगे, अब मुझे पढ़ाई करने दो, तो मैंने तीन महीना लगतर पढ़ करके खाना कहलो, और मनाशता कहलो, वो करके पढ़ने बैठ जाता था, लगभग 12-12.12 बज़े पढ़ने बैठा, फिर तीन बज़े तक पढ़ने के बाद, फिर थोड़ा खाया पिया, घूमे टहले फिरे, फिर 4-4.04 बज़े फिर बैठ गए, चार-4.04 बज़े फिर बैठ फिर नो वजो उठ है खाना बना खाया घूमा फिर है ग्यारा बजे फिर बैठे और 11 बजेंसी लेकर सुल्बच्र शे डख दक फिर उक्रट के बाद शेवेज निय१्यद मैनने इ सिर्फ टीन महीना किया मैंने कुछ दस के करीब सब्जेक्टिव गाने 17 महीना मैंने या practice किया तो आइटी रूटकी थे ग्जाम के जम जब मैं एक्जाम देने गया तो सौ सवाल आये थे तो ऑब्जेक्टिव थे और कुछ 10 के करीब सब्जेक्टिव भी थे तो 100 objectives में से मुझे याद है मैंने 96 objectives सही किये थे 4 मैंने इसलिए छोड़ दिये थे क्योंकि negative marking थी तो हो सकता था negative mark साजा इसलिए मैंने 4 छोड़ दिये थे और 10 subjective में से मैंने शायद 7 के करीब कियोंगे 3 मुझे आते नहीं थे मैंने छोड़ दिये तो यानि कुल मिलाकर 110 में से subjectives में 110 में से 100 में से 96 और उसमें 7 किये अब मैंने class के जैसी exam दिया आप बहार आते हो बहुत सारे लोग मिलते हैं मुझे भी बहुत सारे लोग मिले मैंने लोगों से पूछा तेरा कैसा हुआ यार लोगे बहुत बढ़िया हुआ मैंने कितने किये बोले वह सौ घल की धविए मैंने और10 में से यह जाब यार दूसरे से पूछा तेरा कैसा रुवा सारे कर दिये सारे कर दिये मैंने एक दो से और पूछा बहुत गर में चません अब डर आयाए घर में सब ने आए ऱंफ मेरे साफ सो अच्छा हुआ था लेकिं अच्छा उच्छा हुआ था लेकिन की लेकिन Dewar दो लोग कर रह थे ँगति ज्यादा श्लत i8at पागल था वह तो गधा था तो एक तो पॉल रहा था मिने सारी कर दिये उनका तो नंबर था इनी लिस्ट में धिमाख खरा हो गया है अब आइडी रूड की साहरनपूर जो साहरनपूर रहता है मेरा एक स्टूडेंट है यहाँ पर स्टीव फ्रोस्ट पलारी क्या नाम रखा तो वह जानता है साहरनपूर से रूड की बहुत पास है तो साहरनपूर में रहकर रूड की में सेलेक्शन हो जाए तो सच्छी बात क्या है 30-40 मिनट मेरे काल से एक घंटे करीक पर रास्ता है घर से कोई दिक्कत नहीं है तो अब लाइफ चिल हो गई अब मैंने फर्म भरे थे तीन चार जगा के आएट रूड की भरा था आएट कानपूर बर और आएट बॉंबे भरा था और आएट बहु भरा था तो फिर अगला एक्जाम आया आएट बॉंबेगा अब आएट रूड की में सेलेक्शन होगे लाइफ चिलो गई पढ़ाना लिखाना मैंने बंद कर दिया और अब सारा दिन अराम से बैठे थे क्योंकि एड्मिशन में भी टाइम था एक दो महीने का तो घर में चेल मारते थे घर वाले भी कुछ नहीं कहते थे कि पढ़ लो तुमने पढ़ाना भी छोड़ दिया पढ़ भी नहीं रहो क्यों क्यों इड रुड़ ये असका सेंटर पांच पनिट लगे में या सेंटर था उसका सेंटर था तो वश्मियों कि एक्जाम छोड़ दो गया आईडी बॉम्बे का क्या करना है देखे बेकार है एक जगत होई गया सेलेक्शन अब क्या करना है इतनी दूर बॉम्बे कौन जाएगा तो वही होता है जो तुमारे साथ भी होता है क्या उदर से पापा ने सुन लिया तो बस फिर वही जो तुमारे पापा बोलते पेड़ पर पैसे लगते गया डेढ़ हजार का फॉम आया था नहीं भरना तो तो पहले बोलना था नहीं जाना था तो जाना तो पड़ेगा ऐसे थोड़ी होगा तो ठीक है भाई अब उदर से जब डांट पड़ी तो लगा कि जाना तो पड़े गई यारब तो मुझे आदे अगले दिन एक्जाम जो था मेरा धाई बज़े था रुड़की में साहरनपुर में रहता था एक्जाम धाई बज़े था रुड़की में ठीक है तो अनमने मन से मैंने घर से बाईक ली चला गया रेलवे स्टेशन पर स्टैन्ड पर बाईक खड़ी की तोकन लिया पैसा दिया और जाकर रेलवे का टिकेट खरीदा खड़ा हो गया ट्रेन आनी थी पैसेंजर ट्रेन थी आनी थी साड़े बारा बज़े और रुड़की से लगवग एक देड़ घंटा लगता है तो साड़े बारा मैंने हिसाब लगा रखा था साड़े बारा एक घंटा लगेगा देड़ घंटा लगेगा तो देड़ दो बज़ दग आम से पहुंच जाएंगे ठीक है जाकर टिकेट खरीद कर खड़े होगे स्टेशन पर अब जब खड़े होगे तो यूपी है हमारा बहुत महान प्रदेश है तो ट्रेन आई नहीं देड़ बज़े का टाइम तो ट्रेन आई नहीं लेट हो गई होगी कोई बात नहीं खड़े रहे एक बज़ गया ट्रेन नहीं आई एन्नाउंसमेंट भी नहीं हुआ डेड़ के बाद इंतजार करते करते दो बज़ गये ट्रेन फिर भी नहीं आई फिर मैंने हिसाब लगाया कि यार अब तो बड़ा लेट हो गया अब क्या करें ट्रेन तो आई नहीं तो मैंने सुझा आप घर चलो हूँ घर में पापा को दिखा देंगे देखो टिकेटर रेलवे का नहीं आई ट्रेन आई तो मेरा कोई बस थोड़ी है मैं कैसे जाता फि अब क्या करें तो बाई जब तुम्हारे जितने तो बहुत जादा जोश रहता था तो क्या किया बाईक उठाई चलो रूड़की बाईक से चलते एक्जाम देने के लिए तो बाईक उठाई स्टैंड से और चलेगा एक्जाम देने के लिए 40-45 किलोमीटर का दूरी है चना पर जो पहुंचा जेने के लिए जरय दाए बजे का इख्जाम था उस पर लिखा रोड़ भागते बाद पंदरा मिनट अगर अपद्क उनगे बाद आउब्करी और कि शेली ऐ पहुचा लगभग चार बच चुके थे तो चार बच गए एक्जाम तीन घंटे का था साड़े पांच बचे खतम होना था लगभग घंटा गुजर चुका था डेर घंटा मेरे पास था मैं सामने गया मैंने टीचर को बोला सर यह रहा मेरा टिकिट आप चाहो तो इनकोरी में फोन करके पूछ लो ट्रेन नहीं आई यह भारत सरकार की गलती है रेलवे की गलती है कि मैं यह एक्जाम नहीं दे पाया इसव मेरी गलती नहीं मैं तो वाँ खड़ा था अब ग्जाम इंट करने लगा उसमें देखी मेरी हालत रेलवे का लिकिट भी देखो लगा लड़का सही बोल रहा है उसने कुछ कहा कि चलो ठीक है यार तुम बैठो पेपर लेकर तो मैं बैठा आप पेपर लेकर करने लगा तो सव क्वेश्टन उसमें भी लग बग नहीं 70 हां 100 गड़ी वैसी कुछ कुश्चंस थे उससे बहुत कम बने या किया और यह किया और यह मैंने já reins 470 बजे का टाइम खतम होना था मैं 계 corazón वाधे तक पोड़े पर है जितना मुझे आता था मैं खड़ा हूआ लेया वुज기에 डें के माई ठीटेर पेपर हो गया और उसे बहुत गुशा आया a विजिलेटर को मेरे उपर बहुत गुसा आया बोला यह सब बेवकूब बेटें यहां पर यह पिछले तीन गंटे से यहां बैठके करें तुन्हें सवा गंटे में पूरा कर लिया मैंने गहां से जितना आता था मुझे मिससे तो इतना ही हुआ बोले आता ही कुछ नहीं होग मैंने घर आया घर में रात को घर आया बाइक से पापा ने पूछा कैसा हुआ मैंने का विकार हो गया हो तो सौ में से तो 75 यह उपाए बस फिर वोई डांट शुरूर दो महीने से अराम ही कर रहे थे पढ़ाई से तो कोई वास्ता था ही नहीं बस एक बार एक आईडी में स ठीक है अब मेरे जिन्दगी की सबसे मनलब खुशने जिस मैं कह सकता हूँ I was most happiest moment of my life 15 दिन के बाद 15 दिन के बाद घर में लैंड लाइन पर एक फोन आया अब ध्यान से सुनना 15 दिन के बाद मेरे रॉंग्टे अभी भी खड़े हो रहे हैं यह बोलते वे 15 दिन के बाद ल मेरा फोन है किसी का मैं किसका फोन है बोले लग रहा है को या कोई तेरा दोस्त है उसका फोन है मैंने कहां से बोले बॉले बॉले मेरा दोस्त दिल्ली नहीं आज तक बॉंबे कहां से चला जाएगा बोले नहीं बॉंबे से फोन आया तो बॉंबे से फोन आया तो मैंने I am happy to know that you have secured rank 1 at IIT Mumbai, बाईसाम मेरा दिमाग कराब हो गया। मेरे से तो फोन ही निए जी मतलब मैं क्या कहूँ। मेरे पास शब्ड निया बोलने के लिए उस वक्त। क्यों जब आपने expect ना कियो और आपको कुछ मिल जाए तो that is that is unbelievable, जो दिमाग खराब हो गया, मैं तो बोला, मैंने बोला, Sir, मैं आपसे भी बात कर नहीं कि हालत में नहीं हूँ, मैं इतना खुश हूँ, मैं आपसे बात ही नहीं कर पारा, आप मुझे अपना नंबर लिखवा दो मैं आपको कॉल बैक करूँगा, तो मुझे आदे अभी भी उ सब्सक्राइब कर हैं पाराथ यूери वन्हाल फिरी पाराएक फटड़ों का कर द्सक्राइब क सब्सक्राइब कि आप सब्सक्राइब म tenían है यह तो यह तुमेर वनें पताया आप में सब्सक्राइब कि ह awaits तो यार जैसा वो खुशी मुझे कभी उतना कभी खुश नहीं हुआ जितना उस वक्त खुश था तो ऐसी खुशी के पल आपको भी मिल सकते हैं आप बस मेहनत करें अपने उपर विश्वास करके करते चले जाएं चीजे मुश्किल लगती हैं चीजे संभव लगती हैं मुझ चीजे असान हो जाएंगी